हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे हमारे अगले उपन्यास की, जिसका नाम है तमस। तमस को लिखा था भीष्म साहनी ने और ये उपन्यास 1973 में आता है। 1973 में राजकमल प्रकाशन द्वारा ये प्रकाशित होता है। नई दिल्ली से ये उपन्यास निकलता है। तो बात कर लेते हैं भीष्म साहनी की। भीष्म साहनी का जन्म होता है 1915 में रावलपिंडी, पाकिस्तान में। उनकी मृत्यु 2003 में, यानी कि दिल्ली में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस तक मास्को में फॉरेन लैंग्वेज पब्लिकेशन हाउस में अनुवादक के तौर पर कार्यरत रहे थे। यहाँ उन्होंने लगभग 24 रूसी किताबों का hindi में अनुवाद किया था। साहनी जी को सन 1975 में तमस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी नवाजा गया है और साहनी जी को पद्म विभूषण पुरस्कार भी दिया गया है। भीष्म साहनी की प्रगतिशील लेखक संघ और एफ्रो एशियाई राइटर एसोसिएशन से भी जुड़े हुए हैं और इनके अगर उपन्यासों की बात करें तो कई बार पेपर में आता है इनके उपन्यासों को सीरियल से लगाना, तो आज उसको नोट कर लीजिए। झरोके उन्नीस सौ सड़सठ में आता था, इनके बाद इनका उपन्यास आया कड़ियाँ, फिर तमस, तमस 1973 में। बसंती उपन्यास इनका है 1980 में आता है। मैयादास की माड़ी ये 1988 में प्रकाशित होता है। एक उपन्यास का नाम है इनका कुंतो, जो 1993 में आता है। एक है नीलू नीलिमा नीलोफर, बेहतरीन महत्वपूर्ण उपन्यास है ये नीलू नीलिमा नीलोफर, 2000 में ये प्रकाशित होता है। इनका अगला उपन्यास है जय हिंद की सेना, जो 2010 में प्रकाशित होता है। अब बात कर लेते हैं तमस के बारे में। तमस का शाब्दिक अर्थ सबसे पहले जान लेते हैं। तमस का शाब्दिक अर्थ है अंधकार या अज्ञान। सन 1986 में तमस उपन्यास पर गोविंद निहलानी जी ने एक धारावाहिक और एक फिल्म का निर्माण भी किया था, जिसमें ओमपुरी ने नाथू का किरदार निभाया था। यह घटना प्रधान उपन्यास है। इस उपन्यास में सन उन्नीस सौ सैंतालीस की कथा है, अप्रैल महीने की उन्नीस सौ सैंतालीस की कथा इसमें रहेगी। भीष्म साहनी ने तमस में सांप्रदायिकता की समस्या को उठाया है। भारत को आज़ादी के ठीक पहले सांप्रदायिकता की बैसाखियां लगा करके वो पाश्विकता का जो नंगा नाच इस देश में नाचा गया था, उसका अंतरंग चित्रण भीष्म साहनी ने इस उपन्यास में किया है। इस उपन्यास में पंजाब के आसपास की सिर्फ पांच दिन की कहानी का वर्णन है। यह उपन्यास दो खंडों में विभाजित है। पहले खंड में तेरह प्रकरण है और दूसरे खंड में चौदह से इक्कीस तक प्रकरण है। तो विषय अगर आपको बताएं तो इसमें अंग्रेज सरकार की नीतियों की बातें होंगी। विभाजन के पहले जो त्रासदी थी उनका वर्णन इसमें दिखाया गया है। सांप्रदायिकता के चरम उभार और दंगों का वर्णन इस उपन्यास में आपको देखने को मिलेगा। और कांग्रेस के नेताओं की जो आपसी खींचतान दिखाई गई है वो इस उपन्यास का केंद्र रहेगी। इस उपन्यास की भाषा hindi, उर्दू, पंजाबी और अंग्रेजी का मिश्रण रहेगी। उपन्यास के पात्रों की संख्या अगर बात करें तो उसमें पात्रों की संख्या ज़्यादा है। इस उपन्यास के पहले खंड में सांप्रदायिक तनाव की कहानी कही गई है और दूसरे खंड में अनेक गांव उपन्यास की परिधि में आ जाते हैं। अगर इसके पात्रों की बात करें, सबसे पहले पुरुष पात्र देखें तो नत्थू चमार एक मुख्य पात्र के तौर पर शुरुआत में आता है। उपन्यास का अज्ञानी और डरपोक पात्र की भूमिका में नत्थू चमार है, जो लालच में आकर के सुअर को मारने का काम करता है।
मुराद अली कट्टर लोभी व्यक्ति है, चालाक है, षड्यंत्रकारी है, पर्दे के पीछे रहकर समुदाय को भड़काने वाला आदमी है मुराद अली। एक मुस्लिम कैरेक्टर है। उपन्यास की सांप्रदायिकता के मूल में मुराद अली ही है। अगला पात्र है रिचर्ड्स। अंग्रेजी शासन का नुमाइंदा है रिचर्ड्स, इतिहास का अध्येता है, लेकिन चुस्त, स्वार्थी और आंग्ल नीतियों का पोषक और प्रकाशक है, प्रशासक है। लक्ष्मी नारायण, लाला लक्ष्मी नारायण जो है हिंदू महासभा के कार्यकर्ता हैं, सांप्रदायिक भावनाओं से युक्त पात्र हैं, स्वार्थी और कुटिल व्यक्ति के तौर पर लाला लक्ष्मी नारायण इस उपन्यास में हमारे सामने आते हैं। एक पात्र है रणवीर, लक्ष्मी नारायण का बेटे है, लक्ष्मी नारायण के बेटे का नाम ही रणवीर है। तो रणवीर सांप्रदायिक तनाव बढ़ाने वाले युवक संघ का प्रमुख कार्यकर्ता रहता है। हरनाम सिंह एक पात्र है जो ग्रामीण सिख है, उदार प्रवृत्ति का वो पात्र है। हयात बख्श सांप्रदायिक व्यक्ति और मुस्लिम लीग का कार्यकर्ता है हयात बख्श, अगला कैरेक्टर जो आता है। उसके बाद देवदत्त जो है वो सच्चा साम्यवादी है, सभी संप्रदायों में सौहार्द बनाने का एक प्रयत्नशील और निस्वार्थ व्यक्ति है, कोशिश करता है सभी संप्रदाय में सौहार्द बना रहे, प्रयास करता है, उसका कोई अपना स्वार्थ नहीं है। अगला कैरेक्टर आता है रघुनाथ। हिंदू मुस्लिम संप्रदायों में एकता का पक्षधर जो है वो रघुनाथ है। एक पात्र और आता है जरनैल। जरनैल जो है बाह्य रूप से सन की कांग्रेसी है, लेकिन सच्ची और यथार्थ बात कहने वाला इंसान है। इसके अलावा अगर आप बात करें तो एक भ्रष्ट पात्र आता है मेहता, और इसके बाद बख्शी एक कैरेक्टर आएगा। बख्शी है, शंकरलाल है, किशन सिंह है, ये सिख संप्रदाय के नेता हैं। हरबट, कश्मीरी लाल, रोशन लाल, करीम खान, इकबाल सिंह, ये भी इसमें कैरेक्टर दिखेंगे। तो पात्रों की संख्या ज़्यादा है। अब बात कर लेते हैं स्त्री पात्रों में। अंग्रेज अधिकारी रिचर्ड की पत्नी का नाम है लीला। पिछले नेट के सवाल में यह सवाल पूछा गया था, रिचर्ड और लीला किस उपन्यास के पात्र हैं? तो रिचर्ड और लीला तमस के पात्र हैं। अंग्रेजी अधिकारी रिचर्ड की पत्नी का ही नाम लीला है, लीजा, लीजा है, सॉरी लीला नहीं है। तो नत्थु की पत्नी एक और करेक्टर आती है, पति से उन्मुक्त अत्यंत प्रेम करने वाली वो सुशील नारी है। एक करेक्टर आती है इसमें बंतो सरनाम, सरदार हरनाम सिंह की जो पत्नी है, सांप्रदायिक तनाव की वो शिकार रही है, ग्रामीण महिला बंतो। जसबीर कौर जो बेटी है हरनाम सिंह की, उसका नाम है जसबीर कौर। राजो है जो अकरा की सास है और रमजान की माँ है, रमजान की बहू का नाम है अकरा। तो ये इसके पात्र रहेंगे। अब इसके कथानक की बात अब मैं करूं, कथानक की शुरुआत होती है मुराद अली के नत्थु चमार से मिलने से। नत्थु चमार से मुराद अली मिलता है। नत्थु चमार जो है वो जानवरों की खाल निकाला करता था, उसे बेचा करता था, उसे ये काम जो है मुराद अली दिलाता था। एक दिन मुराद अली नत्थु चमार से मिलकर के कहता है कि साहब ने बोला है कि एक सुअर मारकर उन्हें गिफ्ट दिया जाए। ये बहुत बड़ी बात है। सालंतरी साहब ने बोला है कि उनको एक सुअर मार करके गिफ्ट किया जाए। यही से चाल वो शुरू हो जाती है।
तो नत्थू को वो काम देता है, इसके लिए वो पाँच रुपये का कड़क नोट नत्थू को दे देता है कि पाँच रुपये आपके रहे और आपको सुअर मारना है। नत्थू मुराद के एहसानों तले पहले से ही दबा था और दबा होने के कारण उसका यह काम कर देता है। बाद में यही सुअर मस्जिद के सामने फेंकवा दिया जाता है। मस्जिद में सुअर का शव देख करके मुसलमान उत्तेजित हो जाते हैं और इस कर्मकांड का सूत्रधार कौन है ये बाद में उद्घाटित होता है। बाद में एक गाय भी मार दी जाती है। परिणाम स्वरूप शहर में सांप्रदायिक दंगा हो जाता है, तनाव हो जाता है और हिंदू तथा मुस्लिम संप्रदाय एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। नागरिकों का एक शिष्टमंडल डिप्टी कमिश्नर रिचर्ड से मिलकर के शांति स्थापना के लिए सरकारी सहयोग चाहता है। शिष्टमंडल के बख्शी जी शहर में कर्फ्यू लगाने की सलाह देते हैं, लेकिन रिचर्ड्स इसे स्वीकार नहीं करता। वह स्थिति को गंभीरता से जानते हुए भी अनजान बना रहता है। परिणाम स्वरूप पूरे शहर में हत्या, लूट और आगजनी खुल करके होने लग जाती है। सांप्रदायिकता की आग गाँव में फैल जाती है। सैयदपुर में अगर बात करें तो सिख और मुसलमानों के बीच खूनी संघर्ष होता है। दोनों ओर बाकायदा मोर्चा खुला, खुल जाता है, भयानक रक्तपात होता है। सिख औरतें अपने बच्चों सहित कुएँ में कूद करके आत्महत्या कर लेती हैं। सारी बर्बादी होने के बाद सरकार की ओर से हस्तक्षेप होता है। नगर और गाँव के ऊपर एक हवाई जहाज मंडराता है और सारे माहौल को मिनटों में बदल देता है। लोग आतंकित होकर के अपने अपने घरों में दुबक जाते हैं, कर्फ्यू लगा दिया जाता है। तो जगह जगह सेना तैनात कर दी जाती है। शांति कायम करने के लिए सरकार की ओर से एक अन्य कमेटी, नागरिक कमेटी बना दी जाती है, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख होते हैं। कमेटी के सदस्य एक बस में बैठकर शहर का चक्कर लगाते हैं, लेकिन जो होना होता है वो हो चुका होता है, वो हो चुका होता है। घर जला दिए जाते हैं सबके, लोग अपने घर में परिवार से संबंध से बिछुड़ चुके होते हैं, उनके घर जला दिए जाते हैं, संपत्ति लूट ली जाती है। लोग शरणार्थी शिविरों में अपनी बहू बेटियों का पता पूछ रहे हैं। तमस इसी सांप्रदायिक संघर्ष की कहानी है। स्थूल रूप से वह पाँच दिनों की कहानी है, लेकिन प्रसंग जो है व्यंजना के धरातल पर अब तक की कथा कही जा सकती है। अब इसके समीक्षात्मक तौर पर बात कर लेते हैं। भारत में सांप्रदायिकता की समस्या एक युग पुरानी है और इसके दानवीय पंजों से अभी तक इस देश को मुक्ति नहीं मिली है। आज़ादी से पहले विदेशी शासकों ने यहाँ की ज़मीन पर अपने पाँव मजबूत करने के लिए इस समस्या को हथकंडा बनाया था और आज़ादी के बाद हमारे देश के कुछ राजनीतिक दल इसका घृणित उपयोग कर रहे हैं। इस सारी प्रक्रिया में जो तबाही हुई है उसका शिकार बनते जा रहे हैं वे निर्दोष और गरीब लोग, जो ना हिंदू हैं ना मुस्लिम, बल्कि सिर्फ इंसान हैं और भारतीय नागरिक हैं। अगर आप बात करें तमस में, तमस में भारतीय परिप्रेक्ष्य में सांप्रदायिकता से जुड़े हुए विभिन्न पहलुओं, सत्ता और राजनीति द्वारा धर्म का अपने स्वार्थ के लिए प्रयोग, धर्मांधता और कट्टरता का पीढ़ी दर पीढ़ी संक्रमण, सांप्रदायिकता का सर्वाधिक शिकार निम्न वर्ग के लोगों का होना उद्घाटन हुआ है। भाषा शैली की बात करें तो इसमें आपको पता ही है, hindi, उर्दू, पंजाबी और अंग्रेजी के मिश्रित भाषा इसमें देखने को मिलेगी। साथ ही कथ्य के अनुरूप वर्णात्मक, मनोविश्लेषणात्मक और विश्लेषणात्मक शैली प्रयोग की गई है। कथन एक दो देख लेते हैं। इसके कथनों की अगर बात करें तो सबसे पहले तो हम विद्वानों की राय देख लेते हैं कि किस विद्वान ने इसके लिए क्या कहा है। डॉक्टर गोपाल राय ने लिखा है कि तमस उस अंधकार का द्योतक है जो आदमी की इंसानियत और संवेदना को ढक लेता है, उसे हैवान बना देता है। खुद भीष्म साहनी क्या लिखते हैं इस उपन्यास के बारे में कि विभाजन की त्रासदी पर लिखा था ये उपन्यास तमस, एक सबक के तौर पर, एक सबक के तौर पर नहीं लिखा गया था, विभाजन की त्रासदी पर यह उपन्यास लिखा गया था। एक विकट मानवीय स्थिति को देख पाने की दृष्टि से ये उपन्यास लिखा गया था। अगर बात करें इसी शरण में डॉक्टर नामवर सिंह की, नामवर सिंह क्या कहते हैं कि भीष्म साहनी वर्तमान hindi जगत के उन थोड़े लेखकों में हैं जो अच्छे अर्थों में धर्मनिरपेक्ष और प्रतिबद्ध हैं। खास बात यह है कि वे अपनी रचनाओं में आस्था का ढोल नहीं पीटते। उनके सौम्य, शालीन, सहज और विनम्र व्यक्तित्व के साथ विचारों की दृढ़ प्रतिबद्ध दृढ़ प्रतिबद्धता इतनी घुल मिल गई है कि कभी-कभी उसके बारे में भ्रम हो जाता है। बिना आक्रामक हुए भी कोई लेखक प्रतिबद्ध हो सकता है। इसकी सर्वोत्तम मिसाल अगर आपको देखनी है तो भीष्म साहनी है। अगर इसके कथनों की बात करें तो कथन कौन-कौन से प्रयोग इसमें हुए हैं, तो हाकिमों के मन की था पाना आम आदमी के बस की बात नहीं है। हाकिम दूर की सोचता है, जो कुछ वह देखता है उसे आम इंसान नहीं देख पाता। करीम खान ये कथन बोलता है। अगला एक कथन है बख्शी जी का कि फिसाद करने वाले भी अंग्रेज, फिसाद रोकने वाले भी अंग्रेज, भूखा मारने वाले भी अंग्रेज, रोटी देने वाले भी अंग्रेज, घर से बेघर करने वाले भी अंग्रेज और घर बसाने वाले भी अंग्रेज, फिर बाजी ले गया अंग्रेज। ये बख्शी जी का कथन बेहतरीन कथन रहेगा। और इसके अलावा एक और कथन है भारत भूषण अग्रवाल और कई विद्वानों ने जो है इस कथा को निखारा हुआ माना है, लेकिन इनका कहना है कि ये कोई एक कथा नहीं है, अनेक कथाओं का समुच्चय है। एक कथन और मैं अगर बात करूं, नत्थू के पिता क्या बोलते हैं कि बेटा हाथ साफ रखना है, जिसका हाथ साफ है ना वह कोई बुरा काम नहीं करता, इज्जत की रोटी खाता है। तो ये एक और कथन इस उपन्यास के बारे में था। तो हालांकि तथ्य इसके बारे में ढेर सारे हैं, लेकिन आज हमने जितनी बातें की हैं वो परीक्षा के दृष्टिकोण से मोटे-मोटे तौर पर कर ली हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले उपन्यास के साथ जल्द से जल्द। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।